Chirality and plane of symmetry, इनमें डिफरेंस क्या है और कैसे ये Optical activity को इफ़ेक्ट करेंगे। सबसे पहले हम chirality को समझेंगे। देखिए, chirality जानने के लिए आपको ये पता होना चाहिए chiral carbon एटम क्या है। तो वो वाला कार्बन एटम जिसके अराउंड सभी जो फोर ग्रुप्स हैं वो डिफरेंट हो, नॉन सिमिलर ग्रुप्स अटैच्ड होने चाहिए किसी एक कार्बन के ऊपर। और ये भी आपको पता होना चाहिए कि कार्बन मैक्सिमम फोर बॉन्ड्स ही बनाएगा, तो जितने भी इसके अराउंड ग्रुप्स होंगे वो सभी नॉन आइडेंटिकल होने चाहिए, नॉन सिमिलर होने चाहिए। तो ऐसे कार्बन एटम को हम क्या बोलेंगे, chiral carbon एटम। एग्जाम्पल लेंगे हम यहाँ पे किसी एक अमाइनो एसिड की, ग्लाइसिन को छोड़ के, जैसे ये कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप लगा है और ये अमाइन ग्रुप लगा है। अब आप इसमें मिथाइल ग्रुप लगा लीजिए, तो ये एक अमाइनो एसिड है, अल्फ़ा अमाइनो एसिड। तो मिडल वाला कार्बन जिसके अराउंड वन टू थ्री और ये फोर्थ, ये चारों ग्रुप्स अलग-अलग हैं, तो हम इसको असाइन करेंगे chiral carbon एटम। इस तरह से ये प्रोसेस chirality है। और अब हम plane of symmetry यहाँ पे समझेंगे। Plane of symmetry या पीओएस हम इसे बोलते हैं। Plane of symmetry जब कभी भी किसी भी कंपाउंड में से पास होगा तो वो उस कंपाउंड को टू आइडेंटिकल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। जैसे हम ये एक कंपाउंड की एग्जांपल लेने लगे हैं। आप देखिए ये जो कार्बन है इसके अराउंड ये वाला ग्रुप, हाइड्रोजन, हाइड्रोक्सल, ये नीचे वाला ग्रुप, ये सभी चारों के चारों अलग हैं। अब इसके अराउंड देखिए ये वाला ओ एच, एच और सी एच थ्री, तो ये भी chiral carbon है। तो यहाँ पे chiral carbon एटम्स एक से ज़्यादा है, तो क्या ये कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है? नो। यहाँ पे ये जो एक प्लेन निकला है जिसे हम बोलेंगे plane of symmetry, ये इसी कंपाउंड को दो इक्वल पार्ट्स में देखिए डिवाइड करेगा। सभी ग्रुप्स यहाँ पे सेम लगे हैं। तो ये वाला जो हमारे पास लाइन पास कर गया है उसे बोलते हैं plane of symmetry. और ये plane of symmetry होने के कारण Optical inactivity शो करेगा ये वाला कंपाउंड, चाहे इसके पास एक से ज़्यादा chiral carbon एटम है। तो plane of symmetry क्या करेगा, Optical inactivity. इस तरह से ये जो कार्बन एटम है chirality शो करेगा जिसमें चारों ग्रुप्स अलग-अलग हैं, तो ये क्या बनाएगा, इसको Optical activity का फिनोमिना शो करने के कैपेबल। तो इस तरह से chirality और plane of symmetry में आज हमने डिफरेंस किया है।